तो आज मंगलवार है और आज अगर कोई मंगल का इंतजार कर रहा है तो वो है Maharashtra, क्योंकि आज जो फैसला सुरक्षित रख लिया गया है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से वो आने वाला है कि क्या जिस तरह से तीनों दलों ने यहां पर मांग की है कि जल्द से जल्द फ्लोर टेस्ट कराया जाए, तो उस पर आज फैसला आने वाला है। और इसी को लेकर हम आपको बता दें कि Maharashtra में पिछले 33 दिनों से सियासी उठापटक चल रही है। अब से कुछ ही देर में Maharashtra के इसी सियासी संकट पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी है। आपको बता दें कि सोमवार को राज्यपाल की ओर से पेश वकील और बीजेपी के वकील ने अपना अपना पक्ष रखा था और कोर्ट को बताया कि उन्होंने कैसे सीएम और डिप्टी सीएम को शपथ दिलाई। वहीं दूसरी ओर शिवसेना, Congress और एनसीपी के वकीलों ने भी अपनी दलीलें दी हैं। इसके बाद कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया था और मंगलवार को यानी कि आज सुबह साढ़े दस बजे फैसला सुनाने की बात कही। अब सभी की निगाहें सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर टिकी हैं कि कोर्ट किसके हक में फैसला सुनाएगा। इस सारे घटनाक्रम में खास बात यह है कि आज संविधान दिवस है। ऐसे में कोर्ट का फैसला अहम और ऐतिहासिक होगा। कोर्ट के फैसले से एक ऐसा संदेश जाना चाहिए जिससे लोगों में संविधान के प्रति रुचि बढ़े और विश्वास पैदा हो और राजनीतिक दल मौका परस्त।